LocalNewsofIndia, गाँव की गूंज दिल्ली तक, मनाली के प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर से राज अग्रवाल। आज उस शख्सियत से मैं आपको मिलाने जा रहा हूँ जिनका नाम है राजेश वशिष्ठ। इन्होंने बहुत कम उम्र में आचार्य हैं, बड़े-बड़े पाठ करते हैं, भागवत करते हैं, बड़े-बड़े आयोजन उन्होंने किए हैं। चलिए बात करते हैं राजेश जी से। पंडित जी नमस्कार, आपका LocalNewsofIndia गाँव की गूंज दिल्ली तक में स्वागत है, अभिनंदन है। आज जो यहाँ पर कार्यक्रम हो रहा है महाकालेश्वर मंदिर में, जो अभी आपने हवन किया और यहाँ इतने तीन दिन तक पाठ करते रहे और अभी भंडारा है, इसका क्या तात्पर्य था और क्यों किया जाता है?
पहले तो सबको सादर प्रणाम। ये तीन दिन का, तीन दिवसीय जो जप अनुष्ठान हुआ, महाकालेश्वर भगवान जी की स्थापना के उपलक्ष्य में किया गया। इसमें महामृत्युंजय जप विशेष तौर पर यहाँ पर हमने जप किया है और वैदिक पूजा हुई है। भगवान महाकालेश्वर का जो नर्मदेश्वर शिवलिंग है उस पर रुद्राभिषेक किया गया। इस तरह से तीन दिवसीय जो यह जप अनुष्ठान था ये आज पूर्ण हुआ है। आज इसकी पूर्णाहुति हुई है।
मनाली में ब्यास नदी के तट पर बसा महाकालेश्वर मंदिर यहाँ आने वाले पर्यटकों के लिए तो एक अलग तरीके के कौतूहल और आस्था का विषय होता ही है, क्योंकि लोग मौज मस्ती के साथ बाबा भोलेनाथ के दरबार में हाजिरी लगाना नहीं भूलते। लेकिन महाकालेश्वर मंदिर में यहाँ के स्थानीय लोगों की आस्था इतनी ज़्यादा है, उसका आप पूरा का पूरा उदाहरण तीन दिन से चलने वाले यहाँ पर जपोपाठ में आए हुए भक्तों के हुजूम से देख सकते हैं। लोगों ने तीन दिन तक हिस्सा लेने के बाद आज जपोपाठ की पूर्णाहुति हवन यज्ञ के बाद भंडारे में हिस्सा लिया। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से पंगत में बैठे हुए लोगों का अपना एक अलग ही मज़ा है। यह धाम है, कुल्लवी धाम का आनंद लेते हुए भंडारे के रूप में यह लोग अपने आप में भगवान भोलेनाथ का, महाकालेश्वर का प्रसाद स्वीकार कर रहे हैं। इन सब के लिए यह सुखद समय है।
मंदिर कमेटी के आयोजकों द्वारा किया गया यह प्रबंधन अपने आप में इस समय पर्यटकों के बड़े हुजूम को कुछ नया सा ज़रूर दिख रहा होगा, क्योंकि इस तरीके से पंगत में बैठकर खाते हुए लोगों को देखना भी पर्यटकों के लिए नई बात होगी, क्योंकि बाहर सनातन संस्कृति और सभ्यता का कितना बेड़ा गर्क हुआ है यह सब जानते हैं। देवभूमि ने उसको न सिर्फ़ संरक्षित किया है, बल्कि आगे भी बढ़ाया है।